Hello and welcome guys, आज मैं आ गया हूँ नया वीडियो के साथ। तो आज का वीडियो थोड़ा इम्पोर्टेंट होने वाला है क्योंकि मैं आज बात करने जा रहा हूँ code of practice for house wiring. अगर आप इलेक्ट्रिशियन हो या आप बनना चाहते हो फ्यूचर में, तो आज का जो पॉइंट्स मैं बताऊंगा, आपके साथ जो शेयर करूंगा, आप उसको ज़रूर अप्लाई करें, आप अच्छा इलेक्ट्रिशियन बन पाओगे। ये एक तरफ से रूल भी कह सकते हैं आप इसको। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो।
Every single day, I'm gonna make something.
तो ये पॉइंट्स जानने के लिए आपको ये जानना होगा कि electrical wiring system क्या होता है। तो इससे भी पहले एक बात है, इससे भी पहले आपको ये जानना है कि जो सर्विस मेंस होता है वो क्या होता है। अगर आपको नहीं पता है तो मैंने इस पर भी वीडियो बनाया है, तो आप जाके देख सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा और आई बटन में भी मिल जाएगा। तो सर्विस मेंस क्या होता है कि जब एलटी लाइन से आपके घर के मीटर बोर्ड तक जो कनेक्शन होता है, हम उसको एलटी सॉरी सर्विस मेंस बोलते हैं, ठीक है। तो अब बात हो गया सर्विस मेंस का। तो आप electrical wiring जो है वो है आपके मीटर बोर्ड तक तो लाइन आ गया, लेकिन उस मीटर बोर्ड से जब डिस्ट्रीब्यूशन होता है आपके घर में लाइन, तब उसको बोलते हैं हम electrical wiring system. तो इस electrical wiring system से रिलेटेड कुछ पॉइंट्स मैं आज आपको बताऊंगा। तो सबसे पहला नंबर पर पॉइंट है one lighting circuit maximum load that can be connected is 800 watts और the total number of points connected is 20 points. तो इसका मतलब ये है कि एक जो लाइटिंग सर्किट, एक लाइटिंग सर्किट जो है उसमें आपका मैक्सिमम लोड होना चाहिए 800 वाट्स, और 800 वाट्स से आप एक्सीड करते हैं तो आपको दूसरा लाइटिंग सर्किट कनेक्ट करना पड़ेगा। और आपका जो एक लाइटिंग सर्किट में 20 पॉइंट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। 20 पॉइंट्स यानी जो स्विच वगैरह हो गया, ये बल्ब के लिए होल्डर ऐसा होना चाहिए, ठीक है। तो दूसरा पॉइंट ये है कि प्रोवाइड फ्यूज और MCB for each switch board. तो आपके घर में जितने भी स्विच बोर्ड होता है उसमें आप एक फ्यूज़ या एमसीबी ज़रूर लगाएं। इससे क्या होगा कि प्रोटेक्शन भी अच्छा होगा, सेफ भी होगा। अगर इनकेस कोई शॉर्ट सर्किट होगा आपके तो एमसी सॉरी फ्यूज़ नहीं लगा होता है तो क्या होता है, एक फ्यूज़ से काम चला लेते हैं कितने लोग। उससे क्या होता है कि आपका घर में जहाँ भी शॉर्ट हो जाएगा वो पूरा घर का लाइन चला जाएगा। लेकिन आप ईच स्विच बोर्ड में ऐसे फ्यूज़ वगैरह लगाओगे तो खाली वहाँ का लाइन जाएगा, लेकिन दूसरा जगह का रह जाएगा।
तो इसीलिए एवरी स्विच बोर्ड के लिए एक फ्यूज और एमसीबी ज़रूर लगाए। तो अगला पॉइंट आता है socket outlets are to be used of three pin type. तो ज़्यादातर लोग क्या करते हैं कि थोड़े सा पैसे बचाने के लिए इस तरह का जो टू पिन सॉकेट आउटलेट्स होता है वो यूज़ करते हैं। तो आप थ्री पिन यूज़ करें थोड़े से पैसे के लिए, ऐसा मत कीजिए, क्योंकि थ्री पिन सॉकेट इसका भी काम करेगा और ये उतना काम भी नहीं आता आजकल। तो अगला पॉइंट ये है कि switch board must be placed at the height of 1.5 metre above ground level, यानी कि आपका स्विच बोर्ड और ग्राउंड के बीच में जो डिस्टेंस होना चाहिए वो है 1.5 मीटर, ठीक है। तो नेक्स्ट पॉइंट ये है सीलिंग फैंस और lights must be placed 2.5 metre above ground level, यानी कि आपका जो सीलिंग फैन होगा, लाइट्स वगैरह होगा, वो आपके ग्राउंड लेवल से 2.5 मीटर के ऊपर होना चाहिए, उससे नीचे नहीं आना चाहिए कभी भी। तो नेक्स्ट पॉइंट है provide separate wiring for power circuit and lighting circuit. तो आपका जो लाइटिंग सर्किट या पावर सर्किट होता है उसके लिए आप अलग अलग wiring कीजिए। जैसे कि लाइटिंग सर्किट में तो ये आ गया आपका लाइट्स, मतलब लाइट वगैरह, फैन, ऐसा सब कुछ, और ये फ़ोन चार्ज करेंगे आप उसके लिए पावर पॉइंट, ये सब लाइटिंग सर्किट में आता है। जो पावर सर्किट होता है वो उसमें आप आ, जैसे कि गीज़र हो गया, ये जो ज़्यादा लोड वाला होता है उसको हम यूज़ करते हैं। जो जो सर्किट में आप ज़्यादा लोड यूज़ करते हैं उसको हम बोलते हैं पावर सर्किट। और ये पावर सर्किट और लाइटिंग सर्किट में कनेक्शन आपको सेपरेट करना है। पावर सर्किट के लिए अलग से wiring करना है और जो लाइटिंग सर्किट है उसके लिए अलग से करना है। Provide separate earthing for lighting circuit and power circuit. Power circuit और लाइटिंग सर्किट के लिए आप अलग अलग से अर्थिंग कनेक्ट कीजिए, एक ही अर्थिंग उसमें कनेक्ट नहीं कीजिए, वो कोई काम का नहीं होगा, ठीक है। तो अगला पॉइंट आता है switches must be placed only on live wires. इसका मतलब ये है कि आपको स्विच, जब भी स्विच कनेक्ट करेंगे आप न्यूट्रल में कभी मत कीजिए, खाली लाइव वायर में कीजिए। तो आप न्यूट्रल में करता है स्विच कनेक्शन तो ये बहुत ही गलत है। अगर आपका घर का लोड एट के वी ए से एक्सीड करता है तो आपको ई एल सी बी लगवाना होता है, यानी कि earth leakage circuit breakers. When your load exceeds eight K V A you must use E L C B, यानी कि sorry earth leakage circuit breaker. When your load exceeds 8 kVA, three phase supply is used, यानी कि आपका जो लोड होगा, टोटल लोड जब 8 kVA से एक्सीड करता है तो आपको थ्री फेज सप्लाई लगवाना होता है। अगर आपका 8 kVA से कम होगा तो आप सिंगल फेज से काम चला सकते हैं।
तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, आपको कुछ नॉलेज मिला हो मिला हो तो ठीक है। आपको जो कुछ भी समझ में आएगा आप कमेंट कर सकते हैं, अगर कोई क्वेश्चन होगा तो पूछ सकते हैं आप, इस वीडियो के रिलेटेड भी पूछ सकते हैं और इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स रिलेटेड कुछ भी पूछ सकते हैं। I am ready reply. तो वीडियो पसंद आया तो लाइक ज़रूर कीजिए, अगर शेयर करना चाहे तो शेयर कर सकते हैं, और चैनल पे नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आपको इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स रिलेटेड नॉलेज मिलता रहे। Thank you.